पपीता एक ऐसा फल है जो आपको कहीं भी बहुत आसानी से मिल जाता है। इसमें fibre, vitamin A, vitamin C, minerals और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं। यही कारण है कि शरीर के वजन को घटाने से लेकर के शरीर से बीमारियों को दूर रखने के लिए पपीते का सेवन किया जाता है। हर दिन पपीता खाने से दिल के बीमारियां, कैंसर, डायबिटीज और कब्ज की समस्या दूर होती है। पपीता वैसे तो काफी फायदेमंद है, लेकिन कुछ लोगों के लिए यह नुकसानदेह साबित भी हो सकता है। तो चलिए जानते हैं किन लोगों को पपीता नहीं खाना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं को पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए। पपीते में लेटेक्स और पेपिन नामक एंजाइम होते हैं जो गर्भाशय को संकुचित कर सकते हैं, जिसके वजह से समय से पहले लेबर पेन की शिकायत हो सकती है, लेकिन ऐसा अधपक्का पपीता खाने से होता है। वैसे तो पपीता दिल के धड़कन को ठीक रखने में मदद करता है, दिल की बीमारियों को दूर करने में मदद करता है, लेकिन अनियमित दिल की धड़कन वाले लोगों को पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि पपीते में साइनोजेनिक ग्लाइकोसाइड पाया जाता है कुछ मात्रा में, जो पाचन तंत्र में हाइड्रोजन साइनाइड बन सकता है। बहुत अधिक मात्रा में पपीता खाने से यह समस्या होती है। इसके साथ ही एलर्जी जिनको है उनको पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो पपीते में लेटेक्स एंजाइम होता है इससे एलर्जी की शिकायत बढ़ सकती है। जिनको पत्थरी की शिकायत होती है, यानी कि जिनको किडनी स्टोन है, उनको पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि पपीते में विटामिन सी बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है जो पत्थरी को बढ़ा सकता है। जिनको शुगर है वह तो पपीते का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स शुगर को कम करने में मदद करता है, लेकिन जिनके शरीर में शुगर की मात्रा कम रहती है उनको पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए।